दोस्तों नमस्कार, मैं हूं सुरेश और आप सभी लोग देख रहे हैं textile adviser. दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके साथ में डिस्कस करने वाले हैं कि कॉटन की fibre fineness क्या होती है और कॉटन की fibre fineness किस तरीके से टेस्ट की जाती है, Shirley fineness tester का स्ट्रक्चर और working principle क्या होता है और जो प्रिंसिपल होता है fibre fineness का टेस्ट करने का airflow method, तो वो किस प्रकार से काम करता है। तो गाइज इसके पहले कि मैं डिस्कशन शुरू करूं, मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ में साइड में लगा हुआ बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो गाइज डिस्कशन शुरू करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, आज का वीडियो है fibre fineness के बारे में, मतलब cotton fibre fineness के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि fibre fineness होती क्या है। तो बेसिकली जो कॉटन का फाइबर होता है उसकी fineness का मतलब होता है कि वेट पर यूनिट लेंथ, या यूं कह लीजिए कि एक इंच फाइबर का माइक्रोग्राम में जो वेट होता है तो उसको हम बोलते हैं fibre fineness. तो जो यूनिट होती है किसी भी फाइबर की fineness नापने की, वो होती है micrograms per inch. तो गाइज क्या होता है कि कोई भी फाइबर होता है कॉटन का, तो बल्क के अंदर होता क्या है कि मिलियंस ऑफ फाइबर्स उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो हम प्रत्येक फाइबर का जो वेट पर यूनिट लेंथ होता है हम नहीं निकाल सकते, ये किसी भी तरीके से संभव नहीं होता है गाइज। तो जब हम उसको तोल तोल के नहीं निकाल सकते तो इसके लिए हम एक मेथड यूज करते हैं, उसको बोलते हैं हम airflow method. तो गाइस अब मैं आपको बताता हूं कि airflow method क्या होता है। Air flow method of fibre fineness test. तो गाइस इसको समझने के लिए एक उदाहरण की ज़रूरत होती है, तो मैं आपको उदाहरण के माध्यम से समझाता हूं कि cotton fibre की fineness test करने में airflow method किस तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि दो डिफरेंट डिफरेंट cotton fibre हमने ले लिए, एक coarse fibre है और एक fine fibre है। तो उनकी सेम अमाउंट हम तोल लेते हैं अलग-अलग, और उसके बाद में हम दोनों सैंपल्स को अलग-अलग सिलेंडर में रख देते हैं और उसको कंप्रेस कर देते हैं। गाइस, कंप्रेस करने के बाद में फिर हम क्या करते हैं, दोनों सिलेंडर के अंदर सेम प्रेशर पे, सेम एयर प्रेशर पे हम वहाँ पे दोनों सिलेंडर में एयर पास करते हैं। तो जब एयर पास करते हैं तो होता क्या है गाइस कि जो हमारा फाइन फाइबर था कॉटन का, उसके अंदर एयर का फ्लो कम आता है और जो coarse fibre होता है उसके अंदर एयर फ्लो ज़्यादा आता है। तो इसका रीज़न ये होता है कि जो हमारा कॉटन है, जो फाइन वाला और जो कोर्स वाला, तो उन दोनों के बीच में क्या होता है कि टोटल सरफेस एरिया का डिफरेंस होता है। जो हमारा फाइन फाइबर होता है उसके अंदर टोटल सरफेस एरिया होती है वो ज़्यादा होती है और जो coarse fibre होता है उसके अंदर टोटल सरफेस एरिया कम होती है। तो जहाँ पर सरफेस एरिया कम होती है तो वहाँ पे एयर को पास होने में जो हर्डल होते हैं या ऑब्स्ट्रक्शंस होते हैं, बाधाएं होती हैं, वो कम होती है, मतलब ड्रैगिंग फोर्स कम होता है वहाँ पे, तो एयर आसानी से और ज़्यादा रेट पे पास होती है। और जो हमारा फाइन फाइबर होता है वहाँ पे जो टोटल सरफेस एरिया ज़्यादा होता है तो वहाँ पे एयर के लिए हर्डल ज़्यादा बनते हैं, ऑब्स्ट्रक्शंस ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ पे जो हमारी एयर होती है तो कम पास होती है, एयर फ्लो का जो रेट होता है वो घट जाता है। तो गाइस इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो हमारा एयर फ्लो रेट होता है और स्पेसिफिक सरफेस एरिया होता है वो एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो गाइस ये जो airflow method होता है कॉटन फाइबर की fineness test करने का, वो बहुत यूजफुल रिजल्ट देता है, बहुत एक्यूरेट रिजल्ट देता है और बहुत क्विक रिजल्ट देता है। तो गाइस इस पिक्चर के माध्यम से आप देख सकते हैं कि क्या प्रिंसिपल होता है हमारे Shirley fineness tester का। तो यहाँ पे देखिए गाइस, ये दो सिलेंडर हैं, इनके अंदर हमने कॉटन भरा हुआ है, इस सिलेंडर के अंदर हमने फाइन फाइबर लिया हुआ है, इस सिलेंडर के अंदर हमने coarse fibre लिया हुआ है। यहाँ पे हम एयर फ्लो इससे पास कर रहे हैं नीचे से, यहाँ पर भी नीचे से पास कर रहे हैं। तो क्या होगा कि जो एयर फ्लो का जो रेट होगा वो किसमें ज़्यादा होगा किसमें कम होगा आप देख सकते हैं, क्योंकि ये जो फाइन फाइबर है तो इसके अंदर जो टोटल सरफेस एरिया है वो ज़्यादा है। तो इस सरफेस एरिया से जब हमारी एयर टकराती है, जब एयर टकराती है तो वहाँ पे बाधाएं उत्पन्न होती हैं एयर को पास होने में और कम एयर पास होती है यदि आपके फाइबर फाइन है तो। और यहाँ पे हमारा फाइबर कोर्स है तो यहाँ पे क्या है कि जो टोटल सरफेस एरिया कम हो रहा है तो जो हमारी एयर पास हो रही है इससे इसको बाधाएं कम मिलती हैं, ऑब्स्ट्रक्शन कम होते हैं, तो जो हमारा एयर फ्लो का रेट है वो ज़्यादा होता है। तो इस तरीके से जो हमारा Shirley cotton fineness tester होता है वो काम करता है। गाइज यहाँ पर मैंने आपको दिखाया हुआ है एक स्कीमेटिक डायग्राम जो कि Shirley cotton fineness tester का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका स्ट्रक्चर किस तरीके से होता है।
ये देखिए गाइस, ये सिलेंडर है ए, ए सिलेंडर है और पी क्या है, परफोरेटेड प्लंजर है। ये यहाँ पे प्लंजर होता है, परफोरेटेड होता है, इसके अंदर होल होते हैं। एम, एम आपका मैनोमीटर है, ये प्रेशर बताता है। एफ airflow मीटर है, ये आपका airflow मीटर है यहाँ पे। We valve है जो एयर प्रेशर कंट्रोल करता है। ई एग्जॉस्ट पंप है, तो ये ई एग्जॉस्ट पंप है, ये एयर को बाहर की तरफ खींचता है। और आर आपका रोटामीटर होता है। तो ये पार्ट होते हैं इसके अंदर। गाइस अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से आप कॉटन फाइबर की fineness test करेंगे Shirley fineness tester से। तो गाइस जो cotton fineness tester होता है या Shirley fineness tester होता है, तो उसमें कौन-कौन से अपरेटस यूज होते हैं। तो एक तो हो गया आपका Shirley cotton fibre fineness tester, दूसरा हो गया वेइंग स्केल और तीसरा हो गया cotton fibres. तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले स्पेसिमेन तैयार करते हैं। तो स्पेसिमेन तैयार करने के लिए हम क्या करते हैं कि जो कॉटन का बल्क होता है तो उसमें से हम थोड़ा सा कॉटन लेते हैं और उसको हम तोलते हैं वेइंग स्केल की सहायता से, और लगभग छः ग्राम हम कॉटन तोल लेते हैं। और जो हमारा यदि इंस्ट्रूमेंट में नया वर्जन होता है तो वहाँ पे हम पाँच ग्राम का एक सैंपल तोल लेते हैं। और जो सैंपल होता है उसकी हम फ्लफिंग करते हैं अच्छी तरीके से, हाथ से खोलते हैं और उसके अंदर कोई भी टेंगल्ड पार्ट होता है तो उसको हम अलग कर लेते हैं। और गाइज यदि आपके पास में Shirley ट्रेस एनालाइजर अवेलेबल है तो Shirley ट्रेस एनालाइजर की सहायता से हम अपने सैंपल को ओपन भी कर लेते हैं, क्लीन भी कर लेते हैं, ब्लेंड भी कर लेते हैं। और उससे क्या होता है कि हमारा मटेरियल ओपन हो जाता है, क्लीन भी हो जाता है। उसके बाद में हम सैंपल को तोलते हैं। तो गाइस इसके बाद में आता है टेस्टिंग प्रोसीजर। तो टेस्टिंग प्रोसीजर में हम क्या करते हैं, देखिए गाइस ये जो हमारा पहला स्टेप होता है उसके अंदर जो हमने सैंपल तोला था उसको हम सिलेंडर के अंदर रख देते हैं। सिलेंडर कौन सा है, ए। देखिए गाइस कहाँ रखते हैं, ये हमारा सिलेंडर है तो यहाँ पे हम रख देते हैं। अब इसके बाद में देखिए फिर क्या करते हैं गाइस, दूसरा स्टेप होता है हमारा जो स्पेसिमेन है या जो कॉटन का सैंपल है उसको हम प्रेस करते हैं परफोरेटेड प्लंजर की सहायता से। ये हमारा परफोरेटेड प्लंजर है तो उसको नीचे की ओर दबाते हैं जिससे कि हमारा सैंपल कंप्रेस हो जाता है। ये जो हमारा प्लंजर है तो यहाँ से नीचे की तरफ आता है तो ये दब जाता है। गाइज अब देखिए यहाँ पे इसके बाद में हम क्या करते हैं कि जो हमारा वाल्व बी होता है उसको हम क्लोज कंडीशन में रखते हैं। और इसके बाद में गाइस क्या होता है कि जो हमारा एग्जॉस्ट पंप होता है तो उसकी सप्लाई ऑन कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो हमारा पंप होता है वो हवा को बाहर की तरफ सक करने लगता है।
और फिर हम जो एयर फ्लो है उसको हम रेगुलेट करते हैं, मतलब कितना हमें रखना है तो हम मैनोमीटर की सहायता से देखते हैं। और क्या होता है गाइस कि जो प्रेशर डिफरेंस होता है वो 18 सेंटीमीटर ऑफ वाटर रखा जाता है। यदि नया वर्जन है तो उसके अंदर engraved scale in micronaire value दी जाती है, तो डायरेक्ट आपकी जो रीडिंग होती है आप पढ़ सकते हैं। और गाइस जो नया इंस्ट्रूमेंट होता है नए वर्जन का, तो मैं आपको बता चुका हूँ कि वहाँ पर आप सैंपल का वेट या स्पेसिमेन का वेट फाइव ग्राम रखते हैं। और इसके अंदर हम क्या करते हैं कि जब प्रोसीजर को दोबारा से रिपीट करते हैं तो जो पुराना सैंपल होता है उसको बाहर निकाल देते हैं और नया स्पेसिमेन फिर से डालते हैं और उसके बाद में फिर उसको कंप्रेस करके फिर हम रीडिंग लेते हैं। और हम इस टेस्ट के अंदर चार डिफरेंट डिफरेंट जगह से लिए हुए स्पेसिमेन को यहाँ पर टेस्ट करते हैं, तो इससे हमें डायरेक्ट micronaire value प्राप्त हो जाती है। तो गाइस देखिए यहाँ पे थोड़ा सा पिक्चर के माध्यम से भी देख लीजिए। तो यहाँ पे ये है, आपने क्या किया, कॉटन का जो बल्क है उससे आपने डिफरेंट डिफरेंट प्लेस से चार टफ्ट पिक किए और उसके बाद में उनको अच्छी तरीके से ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद में ही हम यहाँ पे ये जो हमारा सिलेंडर है इसके अंदर रखते हैं। और मैंने जैसा आपको बताया, यदि आपके पास में Shirley ट्रेस एनालाइजर है तो उससे क्लीन भी कर लेते हैं, ओपन भी कर लेते हैं। और उसके बाद में जब हम सैंपल होता है उसको फिर से तोल लेते हैं। और जो हमने आपको बताई छः ग्राम ओल्ड वर्जन के लिए और पाँच ग्राम न्यू वर्जन के लिए, तो यहाँ पर रख दिया। रखने के बाद में हमने इसको प्रेस कर दिया, प्रेस कर दिया तो ये कंप्रेस हो गया। और इसके बाद में गाइस क्या होता है कि ये देखिए यहाँ पर ये एग्जॉस्ट वाल्व लगा है और ये वाल्व आपका है, यहाँ देख लीजिए ये वाल्व एयर को क्लोज और ओपन करता है। तो सबसे पहले हमने इसको चालू कर दिया, वाल्व को क्लोज रखते हैं और क्लोज रखने के बाद में फिर हम क्या करते हैं कि जो प्रेशर है, एयर का प्रेशर, उसको हम मेंटेन करते हैं इस वाल्व की सहायता से। इसको कम ज़्यादा करके हम करेंगे तो ये जो मैनोमीटर है ये आपको प्रेशर डिफरेंस बता देता है कि ये जो बाहर का जो वायुमंडलीय प्रेशर और जो अंदर एयर हमारी सक कर रही है तो यहाँ पे कितना प्रेशर है। तो बाहर के और अंदर के बीच का जो प्रेशर होता है उसमें जो डिफरेंस होता है 18 सेंटीमीटर ऑफ वाटर कॉलम होता है, तो उसको हम मेंटेन कर लेते हैं। इसके बाद में जो हमारा airflow meter है, ये वाला है, तो ये आपको डायरेक्ट रीडिंग दे देता है। यदि नया वर्जन है तो डायरेक्ट माइक्रोनेयर में देगा, और यदि ओल्डर वर्जन होता है तो टेबल की सहायता से इसको हम उससे कैलकुलेट करके micronaire value निकाल लेते हैं। और ये जो टेस्ट होता है तो इसको चार बार रिपीट किया जाता है, और चार बार रिपीट करते समय हम ध्यान रखते हैं कि पहली बार के बाद में फिर क्या करते हैं हम, ये जो हमारा टफ्ट था जिसको हमने यहाँ पर सैंपल को रखा था स्पेसिमेन को, उसको निकाल के फेंक देते हैं, अलग कर देते हैं, फिर नया स्पेसिमेन डालते हैं, फिर फिर टेस्ट प्रोसीजर फिर से दोहराते हैं। तो इस तरीके से हम इसको चार बार करते हैं और उसका एवरेज ले लेते हैं, तो उससे हमें जो micronaire value है वो एक्यूरेटली प्राप्त हो जाती है। तो गाइज इस तरीके से मैंने आपके साथ में डिटेल में डिस्कस किया कि कॉटन की fibre fineness क्या होती है और Shirley cotton fibre fineness tester किस तरीके से काम करता है और उसका working principle क्या होता है। तो गाइस देख के बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक का बटन दबाएं, अपने दोस्तों में शेयर करें। और गाइस यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ में साइड में लगा हुआ बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। धन्यवाद।